नमस्कार लाइब लगतार देख रहे हैं आप और मैं शिबेंडू आपने अब तरक कई फैसल सुबस देखे होंगे कई मॉडल्स को देखा होगा उनके रैंप वॉक भी देखे होंगे लेकिन क्या आपने कभी किसी माँ को गोग में अपने बच्चे को लेकर रैंप वॉक करते देखा है यह नजारा जारखन की राजधानी राची में दिखा जहां एक महिला आपने दस महिने की बच्ची के साथ स्टेज पर आई और रैंप वॉक किया मौजल अलिशा गौतम उराओ जैसे ही स्टेज पर अपनी बच्ची नायरा के साथ आई और रैंप वॉक शुरू किया लोग अपने जगा पर खड़े हो गए और ताईया बजाने लगे पूरा हॉल ताईयों से गुन इठा लोगों को लगा जैसे उन्होंने कुछ अद्बूत देख लिया हो ऐसे तो हम जार्खिन में अक्सर देखते हैं कि महिलाएं अपने बच्चों को बेतरा करके खेतों में काम करती हैं लेकिन जब बेतरा के कपड़े के साथ अपने बच्चे को गोद में लेकर एक मॉडल अलिशा गौतम उड़ाउं स्टेज पर नजर आई तो मानों लोगों के अंदर एक नई उजा भर गई और सभी तालिया बजाने लगे निकीव जुत्रा आदिवासी फैसर शो का ये नजारा सोशल मेडिया पर खूल शेयर किया जा रहा है इसमें मॉडल अलिशा ने मंगल नार्ग की डिजाइन किये पढ़िया साड़ी के साथ ट्राइबल जुलरी बहन रखी है साथ ही परपरगत बेतरा यानि बच्चे को मान सब्सक्राइब करनी है इतना ही दूले रहे हैं लाइब लगतार के साथ मुश्क्राइब